जिससे मिलती है स्वतंतरता, समतान, न्याय और बंदुता की गैरेंटी, जो बताता है हमारे हक और हमारे जिम्मेदारियां, जिसने पूरे विश्व में भारत को दी एक अलग पहचान, बाबा साय बामिड कर दौरा निर्मित, भारत का समिधान, जानेंगे समिधान में शेश आपके साथ सविधान के कुछ महत्वपुर्न हिस्सों पर बात करनी का प्रयास कर रहा हूँ, मैं UCN केबल को धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझे आपके साथ रूबर होने का मोका दी, हम भारत के लोग, हम भारत के 130 करोड लोग, आज आर्थिक विशमता से हम बहुत ज़्यादा पड़ी थे, अगर हम Oxpam की रिपोर्ट देखे, Oxpam की रिपोर्ट जो हर साथ रकाशित होती है, उस रिपोर्ट का नाम है Inequality Kills, इस रिपोर्ट के मुताबिक देश में हर रोज 21,300 लोग, आर्थिक विशमता के कारण मरते हैं, रिपोर्ट के मुताबिक देश की आदि से ज़्यादा आबादी, जो गरीब आबादी है, उनके पास जो दवलत है, उस वो दवलत के कई गुना ज़्यादा दवलत देश के 98 लगण के पास है अगर इन 98 लोगों पे एक प्रतिशत वेल्ट टैक्स लगाया जाए, तो हमारे देश का जो स्कुली विभाग है, स्कुली शिक्षा विभाग है, उस शिक्षा का सारा खर्चा किया जा सकता है अगर इन 98 लोगों पे 4 प्रतिशत टैक्स लगा दिया जाए, तो आपको जो पता है कि हमारे देश में मद्यानवे भोजन ये कारेकरम चलता है, ये मद्यानवे भोजन के इए 17 साल तक प्रावधान किया जा सकता है क्या ऐसे अनुचे हमारे सविधान में है, हाँ बिल्कुल है, हम अगर सविधान की बात करें, तो सविधान में अनुचे 38 है, जो प्रायोगीक रूप से इस पर बात करता है जो सामाजिक एवन राजनिक नहीं, बलकि आर्थिक नयाय की भी बात करता है अनुचे 38 दो को हम अगर फिर से पढ़ें, वो ही कहता है, राज्य विशेश रूप से आय में असमांताओं को कम करने का प्रयास करेगा और न केवल वैक्तियों के बीच में, बलकि विबिन्न शेत्रों में रहने वाले या विबिन्न वेवसायों में लगे लोगों के असमांताओं के बीच स्तिती, सुविदा और असरों में असमांतों को समाप्त करने का प्रयास करेगा अगर हम इस अनुच्छेत को देखते हैं तो क्या प्रावधान भारत सरकार अभी तक की समीधान के अमल में कर पाई है तो बहुत-बहुत नौकरियों की स्तिति हमको आरक्षन के माधम से दिखाई देती है पर वो भी आज कम होते हैं नजर आते हैं जो सार्वजनिक प्रकल्प है हमारे देश के वो सार्वजनिक प्रकल्प प्रावेट होते हैं नजर आ रहे चाहे वो कॉंग्रेस सरकार रहे चाहे वो भाजगा सरकार रहे या अन्य कोई सरकार रहे ये दोनों सारकारों ने प्राइवेट प्राइवेट एंड प्राइवेट एंटरप्राइज ही चला है पब्लिक प्राइवेट एंड पार्टनर्शिप के नाम पे सारे के सारे ये सारवजनिक प्रावधान हमको प्राइवेटाइज होते नज़र आ रहे सांसदिय लोक्षाई में ये स्ववाविक है कि आर्थिक समानताओं के लिए पोशन वातावरन निर्मान किया जाए और इसकी ये जानकरी उस वक्त की सविधान सभाव को भी थी ये जानकरी नहीं थी ऐसी बाब नहीं लेकिन फिर भी भावसाग का यागरह था कि राज्णितिक लोक तंत्र में अगर हम एक वेक्ती एक मुल्य ये विचार स्विकार करते हैं तो इसको कार्यानमय में लाने के लिए हमको आर्थिक नयाव हमको आर्थिक लोक्षाई का आर्थिक लोक्तंत्र का ढाचा सविधान में लाना होगा और उसको सिपलाना नहीं होगा तो उसको बया भी करना होगा और इसलिए वो बावा साब का ये आगरह था कि ये आर्थिक ढाचे का शेप और फॉर्म कैसा हो ये भी सविधान में लाए जाए ताकि हम हमें जो सांसदिय लोक्षाई हमें जो सांसदिय लोक्तंत्र इस देश में प्रस्तापित करना है इस सांसदिय लोक्षाई के तहत एक व्यक्ति एक मुल्य ये विचार प्रस्तापित करना है तो हमको ये असमांताओं को दूर हो करना ह यह असमानता दूर करने के लिए आर्थिक ढाचे को डिफाइन करना होगा पर हम पूरे इस सविधान के आमल में अगर देखेंगे यह प्रावदान होने के बाउजुद भी अनुचे 38 ले लो या 39 ले लो यह सारे प्रावदान होने के बाउजुद भी जो प्रयास सरकार के मा और बार बार सरकार गवर्नेंस का नाम लेते गवे bad government, good governance minimum government, maximum governance ये श्लोगन बार बार सरकार लेते आई है पर ये श्लोगन के तहर ना सरकार ने कभी गवर्नेंस ठीक किया ना ये असमान ताय दूर करने के लिए प्रयास किया जो भी कारेक्रम इस प्रावधान के इस धाराओं के अंतरगत चब रहे चाहे फिर हम मंद्रेगा का कारेक्रम देख ले वो जो ग्याप है जो आर्थिक दरी है अनुसचित जाती जन जाती या अन्य पिछड़े वर्गों के बीच में और एक सम्हुआ एक तपका जो है उसका वो जो आर्थिक दरी है वो कभी अभी तक फिलक नहीं हुई और देश में जो भी संक्टा आये है चाहे फिर मों पैंडा पिट ले लिए को और कोविट ले लिजिए इस से इस आर्थिक दूरी को देश में और पन्पा हैं बढ़त्री हुई है और इसलिए हम देखते है कि बीपील में वो बीपील जो के निकश्ट जो लगाए जाते उसमें भी कभी एक रहा नहीं हुई है लेकिन जो भी निकश्ट लगाए गए उसमें देश की आदि से ज़्यादर तब अबादिये वो बिलो पावर्टी लाइन में है तो बावा साब का ये जो कहना था कि ये आर्थिक ढाचे का शेप एंड फार्म हमने डिफाइन करना चाहिए ये बावा साब का इनिशेटिव था तो हम पार्लामेंटरी जो सिस्टीम बहुत बहुत तर पर ब्रिटिश पार्ला तो बात कर रहे थे वो बिटिश पार्लामेंटरी सिस्टीम में नहीं है ये बावा साब का इनिशेटिव था और अगर आप इसको ये जो बात बावा साब आगरा कर रहे है इसको बावा साब ने कंस्टेंट असेंबली के सामने प्रस्तुत भी किया था जिसे वो बाद में प्रकाशित भी किया गया स्टेट सांड माइनरिटिस के नाम से तो जवाला नहरू जब कॉंस्टेंट असेंबली के सामने सविधान के अब्जेट्टिव उसको बया कर रहे थे तो बावा साब ने उस पे उस पे अक्षिप जताया और कहा कि आप सोशालिजम की जो बात कर रह अब्जेक्टिव उस पे बात करते हैं रास्ट्य करन की बाब की इंडस्ट्री के रास्ट्य करन की और जमीन के भी रास्ट्य करन की तो और स्टेट्स और माइनरिटिस में बावा साब ने वह उसको बया किया है पर हम अगर आज ये देश में सविधान में जो प्रावदान 38 और 39 है इसके चलते जो प्रोग्राम्स बनानी चाहिए वो कम-कम होते नजर आ रहे हैं तो जब गवर्णस के हम बात करते हैं तो ये जिस तरीके से मुल्बुत अधिकार को लेके तुमारे गर मुल्बुत अधिकारों का हनन होता है तो आप सर्वोचनायला में जा सकते हो आर्टिकल 32 का इस्तमाल करते हुए पर 38 और 39 ये हमारे निति देदेशिक तत्वों में इसको लेके आप सर्वोचनायला में नहीं जा सकते या उचनायला में नहीं जा सकते पर आपके सामने ये सरकार हर पात साल में आती है इसको आप जवाब दी बना सकते हैं पर आप वो नहीं कर रहें तो ये बहुत जरूरी है कि ये जो economic democracy की बात वावा साथ ने बड़े हद तक directive principles में कही है उसको हमको समझने की जरूरत है उसको लोगों की बीच में लेके जाने की जरूरत है ताकि सरकार जब हमारे सामने हर 5 सामे हमारे साथ vote माँने के लिए आए तो हमको ये पूछना चाहिए कि आपने क्या कारेक्रम ये आर्थिक असमानताओं को दूर करने के लिए लगा है अच्छा अगर हम अगर देखे तो अभी आर्थिक असमानता है ये United Nations का भी धही हुए जिसे सतत्विकस्षिन धही है कहा जाता है ऐसे 17 गोल United Nations ने बनाए है ये 17 गोल के पहले Millennium Development गोल कहा जाता था जिसमें 8 गोल थे आज की तारिक में 17 गोल है और इस 17 गोल में दसवाजा गोल है दसवा जो धेहियर है वो उसे SDG 10 कहा जाता है जिसका नाम है Reducing Inequalities आर्थिक विशंता का बड़ा नुकसान हमारे देश में तो होई रहा है पर इसके कई उदारन इंटरनेशनल लेवल में भी है तो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि हम ऐसे मुद्दों को समझे जब हम SDG 10 की बात करती है तो भारत सरकर क्या कहती है हाँ हाँ हम बिल्कुल ये आर्थिक असमानता है दूर करने के लिए हमने निति धोरन का अवलंबन किया है और इसके चलते हम अनुसुचित जाती और जन जातियों को उनके लिए बजट की पावधान करते हैं पर क्या guideline से और क्या प्रावधान किया जाता है 1980 में ये दोरन की शुरुआत हुई ये निति की शुरुआत हुई कि जो अनुसुचित जातिया और जन जातिया है उनके लोकसंक्या के अनुपात में बजटरी प्रावधान किया जाए बजट में आवंटन किया जाना चाहिए पर आज तक का आप पुरा इतियास देख लीजिए एक भी सरकार ने लोकसंक्या के प्रामान में आवंटन ही किया है और एक तरफ भारत सरकार कह रही है कि हम SDG 3 के तहत ये आर्थिक असमानता है दूर कर लिए तो जितना प्रावदान होता है उससे कई गुना ज़्यादा एक तो खर्चा नहीं होता और जो खर्चा होता है जिन कारेकरवों के लिए आवंटन किया जाता है उसकी ज़्यादा से ज़्यादा उपविक्ता समाज के लोगों के लिए नहीं होती तो मिनिस्ट्री आफ टेली के बुजिकेशन में 2000 करोड रुपए दे दिया किस चीज के लिए दिया तो एक नेटवर्क का इस्तमाल त्यार करना है एक नेटवर्क त्यार करना है जो किस को त्यार करना है जो मोबाइल कमपनिया है उनके लिए network त्यार करना है तो उससे समाज का क्या फाइदा होने वाला है तो एक तो जो आवंटन होना चाहिए वो लोग संक्या के प्रमान में नहीं होता दूसरा जो होता है उसका फाइदा समाज के लोगों के लिए होता और जो समाज के लोगों के लिए योज ना आ है वे उधारान के लिए हम postmatrix scholarship अब भी अगर देख ले तो ये postmatrix scholarship की आप जानते हो कि कितने आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो ये वीडियो देख रहे होंगे जिनको scholarship नहीं मिलिए दो दो तीन-तीन सालों से scholarship नहीं मिलिए तो एक simple scheme एक single scheme पुरे देख भर के लिए ये सरकार या इसके पहले की भी सरकार पुरी तरह implement नहीं कर पाएंगे आज तो ये scheme का पुरा ढ़ाचाई बदल दिया है direct beneficiary के नाम पे आपको account पे आया जा रहा है पैसा पहले state में वेजा करते थे जिसके चलते state पुरी रक्कम वो आपके account में डालती थी अगर beneficiary scheme भी हो तो पर आज के date में क्या हो रहा है इसके implementation में इसके अमल में केंदर सरकार कह रहे है कि नहीं हम अपना पैसा खुद बच्चों के जेब में डालेंगे ताकि corruption कम हो जो corruption होता है वो होता है वाई पर वो पैसा तो मिलेगा तो आज इस ये दायरा बदलने से ना बच्चों को 2-3-3 सालों से पैसा नहीं मिल रहा है तो ये जो प्रावधान इस गाइडलान के दरफ होना जाहें जिसे अनुसुचित जाती प्रोग्राम कहा जाता है वो लोकसंक्या की प्रमान में नहीं होता और इसरह जरूरी है कि इस पर आंदोलन छेड़ जाने चाहिए इस पर जैसा जस्टिस रामा स्वामी कहते थे कि अगर ये नीती हैं तो आप नायलय में चालेंज नहीं कर सकते इसका अगर कानून मनता है तो इसको नायलय में चालेंज किया जा सकता तो कई राज्यों में तिलंगाना अंधरा प्रदेश अभी तो राजस्तान ने भी कामन बना लिया उत्तराखन में कामन है तो ये सरकार से बुजारिश है कि अगर आप चाहते हो आप सही में चाहते हो कि सबका साथ सबका विकास और या सबका विश्वास आप जो बार बार उसमें बया कर रहे हो और ये सबका विश्वास वाकई में आप को है तो आप अनुसुचित जाती और जंजातियों के लिए जो budgetary प्रावदान है और जो budgetary प्रावदान लोग संक्या क्या अनुपात में होना चाहिए उसके लिए कामिन कीजिए और सरकार ऐसा नहीं कर रहे हैं और हम भी उनको आने वाले पाथ सालों में पूछते नहीं कि अमन्या आपने हमारे विकास के लिए क्या कारिक्रम लगा है तो ये सविधान के धारा 38 और 39 में जो प्रावदा में इस पर चर्चा आप कीजिएगा इसको जैसा मैंने कहा है कि आर्थिक असमानताओं को दूर करना इसका मुख्य अगर लक्षर है तो आर्थिक असमानताओं दूर करने के लिए क्या कारिक्रम गटित किये गए ये आपको पूछना है और आप पूछ सकते हो आप एक खत लिख सकते हो आपके MP को आप एक खत लिख सकते हो आपके MLA को आप ट्विट कर सकते हो आपके Member of Parliament को आप ट्विट कर सकते हो सामाजिक नया की मंतरालाई को कि आप नहीं अनुचे 38 और 39 को लेके क्या कारेकरम लगा है उस कारेकरम की कैस्पिती या आप जितना ज़ादा इन सारे जो सोशल मीडिया में प्रावदान हमारे पास आज के पास आज के दिन में है उसका इस्तमाल करके इस आर्टिकल और आर्टिकल 39 की आप चर्चा है जरूर समाज भी कीजेगा मैं आपको आज इस निती निर्देशक तत्व के अलावा जिसकी चर्चा नहीं होती जिसे सभविदान में शडूर कहा जाता है अनुसुचिया कहा जाता है उस अनुसुचिय की बारे में भी जिक्र करना चाहूंगा कि हम आंदुलंग में तो बहुत स्वाबाविक रूप से दलित आदिवासी ये टर्म का इस्तमाल करते हैं लेकिन आदिवासीों के लिए जो महत्रु कुर्णा अनुसुची रही है वो अनुसुची है पाच और छे पर दुर्भाग्यप की बात ये है कि हम मुलबुत अधिकारों की बात बहुत बड़े तोर पर करते कि हमको ये मुलबुत अधिकार होने चाहिए हम कुछ हद तक राज्य के दिति निर्देशत तत्व की भी बात करते हैं पर बहुत कम बाते हम अनुसुचीों की बारे में करते हैं तो अगर ये पाच और छे अनुसुची को अगर हम देखे तो ये बहुत important है खास तोर पर schedule tribe के लिए जो ये अनुसुची के आधार पर मुख्य घुमी के साथ जो scheduled area है अनुसुची अरिया है उस अनुसुची अरिया में इसका administration कैसे हो ये नियोजन ये अनुसुची पाच करती है और अनुसुची छे खास तोर पर हमारे जो north eastern states है उसके बारे में बात करते है पर मैं अनुसुची पाच के बारे में कहना चाहूंगा भारत सभीधान की पाचवी ये जो अनुसुची है उसमें एक जो बात है उसको governor अधिक्षता करते है मुख्यमंत्री अधिक्षा रहते है लेकिन governor उसमें important role play करते है और उसको जन जाती सलाकार परिशत tribal advisory council करा जाते है और ये governor इसमें important role play करते हैं तो इसलिए हर state में governor है हर राज्जा में governor है और अगर हम महारस्टर की बात करे तो 2016 में कभी तो भी एक बार tribal advisory council की बैठा कोई थी उसके बाद tribal advisory council की बैठा कोई नहीं थी हम अगर महारस्टर की आबादी अगर देखे तो करिब करिब 12 प्रतिशक आबादी हमको schedule caste की नजर आती है अनुसजिट जातियों की नजर आती 2011 के census के मुताबिक और करिब करिब 10 प्रतिशक अनुसजिट जन जाति की है और अगर quantum में लिये जाए quantity में लिये जाए तो करिब 1 करोड पाच लाक अनुसजिट जन जाति के लोग हमारे इस राजजने है इतनी बड़े पैमाने पे आबादी अनुसजिट जन जाति के होने के बावजूद भी अगर हम देखे तो हमारे स्टेट में अलग से कोई schedule tribe का commission नहीं पिछले कई सालों में पिछले चार-पाच सालों में अनुसजिट जन जातियों पे जातिया अत्यचार बड़े पैमाने पे बड़े है चाहें फिर वो institutional अत्यचार क्यों ना रहे आप शायद पाइल तडवी की case जानते भी होंगी कि जो पाइल तडवी मुंबे में medical college में post graduate की छात्रा थी उसको जातिगत आधार पर टोकते हुए बोलते हुए उसने उसका खून किया गया institutional murder किया गया मैं यह नहीं कहूंगा कि उसने सुट्राइट किया तो इतने बड़े पैमाने पे हमारे महारास्तर के राज्चा में लोक संक्या होने के बावजुद भी schedule tribe का अलग से commission नहीं है और यह सारी अनुसुची इन सब चीजों पर बात करती है जैसा मैंने कहा कि tribal advisory council की 2016 में कभी बैटा कोई जब राव हमारे governor थे अभी यह जो हमेशा काली टोपी पाहिंकर जो governor सामने आते है और उटपटांग कुछ बात करते है उन्होंने कभी tribal advisory council की बैटाक नहीं ली और 2016 में यह निरनाई भी हुआ था tribal advisory council की बैटाक में कि अनुसुची जनजातियों के budgetary प्रावधान को लेके कानुन बनाना चाहिए लेकिन ना भजपा सरकार नहीं इसका कोई अमल किया ना congress सरकार नहीं या खुद को यह महाविकास आगाड़ी कहने वाली सरकार नहीं कोई अमल किया तो इस कारेक्रम के माद्याम से सभिधान की पार्चेला के माद्याम से मैं आप से फिर पुजारिश करता हूँ कि राज्य निर्देशक तत्वों के तहट जो आर्थिक असामानताओं को दूर करने वाली अनुचेद हमारे सभीदान में है खास तोर पर आर्टिकल 38 और ठकेनाई इस पे आप लोगों के बीच बात लेके जाए और अनुची पाच में जो ट्राइबल एडवाजरी कॉंसिल है जिसे जनजाती सलाकार परिशत भी कहा जाता है तो आप ये कालिटोपी वाले गवर्नर से जरूर लिखेगा कि आने वाले समय में ट्राइबल एडवाजरी कॉंसिल की बैठक बुलाई जाए और दोजार सोला में जो निर्ना इवाता सोला है अपरिदोजार सोला में उसको कार्यान में में मिलाया जाए